हालो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है थेटर एक्स्प्लेनर अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, सेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्काइब करके हमेरे सपोर्ट करें तो आएए बिना देरी के वीडियो की सुरुवात करते हैं मूवी स्टार्ट होती है और हम हमारी मेन गैरेक्टर जैनिफर को ओफिस में काम करता हो देखते हैं आज बहुत ही लेट हो चुका था उसके साथ ओफिस में कोई भी नहीं था पर फिर भी वो काम कर रही थी थोड़े दिनों पहले उसके फियानसी के साथ उसका जगड़ा हो गया था इस वाजे से उन्होंने प्रिक अप कर लिया था पर विकेंड पर जाकर वो उसे सप्राइस करने वाली थी इसके बारे में वो एक email लिखती है पर इसे send नहीं करती है क्योंकि ये एक surprise था Nixon में हम हमारा और एक main character देखते है जिसका नाम में guy ये भी यहाँ से निकलने के लिए ready हो रहा था ये दोनों अलग-अलग floor उबर एक की lift में चड़े गाय जेनिफर से मिलते हैं इसे comfortable feel कराने के लिए जोग स्ववगरा करना start कर देता है लिफ में drawing बनी थी गाय ने जेनिफर को drawing दिखाए तब ही अचानक से लिफ बन हो जाती है लिफ में electricity थी पर फिर भी कोई भी बटन काम नहीं कर रहा था इन्होंने alarm विगरा दभाने की कोशिश की पर कुछ भी work नहीं कर रहा था लिफ में जेनिफर ने camera को notice किया camera में वे विगरा करते हैं पर दूसरी side पर कोई भी नहीं था ये phone करकर किसी के help मांग सकते थे पर range भी नहीं आ रही थी अब इस लिफ में ये 5 दिनों के लिए trapped है Friday, Saturday, Sunday और 2 दिन की छुटी थी गाय ने जेनिफर को कहा कि मैंने अभी-भी इस बिल्ली में जॉब जॉइन किया है उसे इस लिफ के बार में जादा कुछ भी पता नहीं है जेनिफर ने का आख कि कभी-कभी ये lift आवाज करती थी शायद इसी वज़े से stuck हो गई है काय को अचानक से idea है कि lift के उपर से ये exit हो सकते है हर lift में exit होने के लिए कुछ ना कुछ तो हता उसने खुद खोलने की कुशिश की पर उसकी इतनी height नहीं थी फिर वह चुक कर जेनिफर को ओपर की ceiling चेक करने के लिए कहता है जेनिफर के चेक करने के बाद भी ओपर नहीं हो रहा था इन्होंने बहुत try किया पर कुछ भी नहीं हुआ एक गंटा बीद गया और जेनिफर realize करती है कि अब उसकी flight उसने miss कर दिया वो गुसा होगे और सारी चीज़ों को गालिया देने लगके उसे प्यास लगी थी तो गाये ने उसे अपनी बॉटल दिये जेनिफर उसका पानी पिने से मना कर दिया पर गाये ने कहा हमारे पास एक तो एक पानी है दूसरी wine की बॉटल अब तुम decide करो वो मजाग में कहता है wine की बॉटल ओपन करने के लिए मेरे पास ओपनर भी है जेनिफर ने भी अपनी पर से निकाल कर उसे एक ओपनर दिखाया इस पर ये दोनों बहुत अस्ते है उसने विरुबानी पी लिया था वो गाये को as a gesture एक चॉकलेट देती है उसने का अब हमें सारी चीज़े एकदम तोल माप कर यूज़ करनी चाहिए हम यहाँ बर शायद पास दिनों के लिए फसे रह सकते है अब इसके बाद और चार घंटे बीट गए थे उसे पी करना था पर गाये के सामने इस तरीके से टॉलेट करना यह उसे अजीब लगता है गाये ने फिर उसे एक बोटल दी कहा कि एक नैचरल चीज है इसमें कोई भी शरम करने की ज़रूरत नहीं है उसे मूडने के लगाती है और फिर टॉलेट कर लेती है उसने अब रियालिटी को एक्सेट कर लिया था कि अब यहा फसे रहेंगे लीफ में जो ड्राइंग बनी थी उसी ड्राइंग को कम्प्रीट कर लेती है जनिफर गाय से बुछती है क्या तुम्हारी कोई भी girlfriend वेगरा नहीं जो तुम अगर घर पर ना हो तो पुलिस को call करकर तुम्हारे बारे में पता करेगी मैट कहता है कि ऐसा कोई भी नहीं है जनिफर ने भी अपने फियांसे के बारे में उसे कहा उसे surprise देने वाली थी तो फियांसे को भी उसके आने के बारे में कुछ भी पता नहीं था ये दोनों realize करते है कि वो कितने same है गाय ने फिर wine की bottle खोल ली time pass करने के लिए दोनों एक दूसरे की drawing बनाने लगते है काय ने जैनिफर की बहुत ही अच्छे से drawing बनाई थी पर जैनिफर उसके एक funny से drawing बनाती है जैनिफर को इसके लिए बुरा लगा और हो कहती है तुमने मेरी जो picture बनाई इसे में मेरी profile picture रहूंगी बाते करते करते खाने पर discuss करने लगते दोने भुगे थे तो जैनिफर ने कहा कि subject हम change करते है अलग-अलग topic पर discuss करते हुए एक दुसरे के partner के साथ crazy story ये बताने लग जाते है जैनिफर कहती है कि एक बार में मेरे boyfriend के साथ library में intimate हुई थी मैट पहले तो बहुत ही शर्मा रहा था पर बाद में हो गहता है कि मेरी एक cover कर दी हम एक बाद drive पर गए थे वो ही पर intimate हुए थे ये सब बताते हुए उसे जैनिफर के लिए feelings आ गए जैनिफर को भी इससे कोई भी problem नहीं था फिरे दोनों यही पर intimate हो जाते है intimate होने के बाद गाई ने जैनिफर से गा ये तुम्हारे प्यार में पढ़ सकता हूँ ये पाद जैनिफर को बहुत ही अजीब लगी वो उसे गहती कि हमारे बीच में जो भी हुआ इसके बारे में हम भूल जाएंगे वो अपने फियांसे से बहुत प्यार करती थी उसके पास वापस जाना चाहती थी गाई को इस बात में बहुत हर्ट कर दिया वो गहता है मुझे लगा था कि हम दोनों में एक कनीशन है क्या तुम्हें कुछ भी फील नहीं हुआ जनिवर ने कहा कि ऐसा कुछ भी नहीं है उसके फियांसे के साथ बहुत सालों से थी तो उनमें एक अंडरस्टैंडिंग थी जनिवर की ये सब बाते सुनकर एक बंड लिफ्ट में होने की बावचूत एक दूसरे से बहुत ही दूर है ये सारा गाय महसूस करता है उसके आग में असु आ गए थे जनिवर उसे कहती है हम एक दूसरे को सही तरीके से जानते भी नहीं अजनक से गाय का बिहेवियर चेंज हो गया वो अपने मोबाइल में उसे CCTV फूटेज दिखाता है कहता है कि मैं रोज तुमें देखता हो तुम जब काम बराती हो काम से जाती हो हर रोज में तुमें ही देखता रहता हो वो एक्चुल में इसी बिल्डी में सिकुरिटी गार्ड है उसने पहले जनिवर को जूट कहा था किसी building में accountant है उसने convince किया कि सब कुछ मैंने plan किया था वो Jennifer के साथ एक दूसरे को जानने के लिए chance चाता था वो चाता था कि Jennifer उसे पहेजाने इसी वज़ेश उसने सब कुछ किया था वो बने pocket से चावी निकालता है और लिफ स्टार्ट हो जाती है जेनिफर उस पर गुसा होगी, कहती है कि अब मैं पुलिस को कॉल करूंगे, तुमने जो भी क्या इसके लिए तुम्हें भुगदना पड़ेगा इस सुनने के बाद गाये ने लिफ बंड कर दिया, जेनिफर डर कर फिर से लिफ को स्टार्ट करने की कोशिश करती है, पर गाये ने उसे पकड लिया, जेनिफर स्ट्रगल करते हो लिफ्ट की की को मार देती है, और इस वज़े से तूट गई थी, अब एक्चॉल में इस लिच में कोई भी डिस्ट्रेक्शन नहीं था तो मैं एक दूसरे को जान पाए प्त्रैक्टिकली हमारी पूरी रेलेशंशिप इस लिफ्ट में हो गई हम एक दूसरे से मिले एक दूसरे को जाना और ब्रेक अप भी हो गया जैनिवर अब भी बहुत गुस्सा थी है उसने अपने फियांसे के लिए जो गिफ लाए था कि गाये ने चेक किया इसमें एक अच्छा-चा शर्ट है जो गाये पहन लेता है गाये के पास भी मुझे सपोर्ट दो मैं उपर जाकर इस लिफ को खोल दूँगा जैनिवर उस पर बिल्यू नहीं करती कहती है कि मैं उपर जाती हूँ मेरा वेट कम है और मैं जल्दी से तुम्हें ओपन कर दूँगी गाये को उस पर शक आने लग गया था पर उसे जो बात सुननी थी यही जैनिवर ने कही वो गय थी कि हमने एक साथ इतना सारा टाइम स्प्रेंट किया मैं तुम्हें धोका क्यों दूँगी गाये फिर उसे हेल्प करने के लिए मान जाता है और जैनिवर उपर आके उपर आने के बाद जैनिवर ने उसे धोका दे दिया मैट बहुत डिस्टरब हो जाता है वो कुछ भी करकर उपर आने की कोशिश करता है उसने अपने कपड़े निकाले उससे एक रसी बना कर उपर आ जाता है जैनिवर ज़रा जादा उपर चली गई थी वो डोर को पकड़ने वाली थी तब नीचे से गाया और उसे पकड़ कर फीर से लिफ्ट में लेकर आता है ये दोनों इससे इंजोर हो गए थे गाय अनकॉंशेस हो गया और जैनिवर होश में आ गई लिफ्ट तैस नहीं थी तो उसने यहाँ पर फायर अलाम को नोटिस किया गाय के गिफ्ट में से उसने लाइटर निकाल कर थोड़ी सी आग बना आने के लिए कोई भी आने नहीं वाला जैनिवर जल्दी से उसे मार कर उसके हाथ पैर बान देती है वो गहती कि हम यहाँ से जल से निकल जाएंगे पर तुम्हें सब कुछ अभी के अभी कनफेस करना पड़ेगा वो बाद में कोर्ट में जुटी सावित नहीं हो सकती तो म आटकोस ने का तुम सब कुछ अब कनफेस कर दो अगर गाय ने इसा नहीं किया तो जैनिफर उसे बहुत भी बूरी तरीके से हर्ट करने वाली थी गाय फिर सारी चीज़े कनफेस कर देता है जैनिफर फाइनल उसे पुछती है तुमने यह सब किया क्यो गाय कहता है कि मैं ह अकाउंटन था और बहुत सारे पैसे कमाता था जो स्टोरी मैंने तुम्हें पताई थी कि कार में मेरी कोवर कर के साथ में इंटिमेट हो रहा था तब ही उसका एक्सिडन्ट हो गया उस पर चार्ज़ेस लगे पर गाय के पास बहुत सारे पैसे थे तो six months में वह बाहर आ ग आता था इसी वज़े से उसने सब कुछ प्लान किया निक्सिन में हम देखते हैं कि मैट के साथ काम करने वाला सेक्रिटी गार्ड या अपनी गल्फरेंड को छट दिखाने के लिए यहाँ पर लेकर आता है उसने तो छुट्टी ली थी वो वापस आने निवाला था पर गल पर इसी उपन हो रही थी वो अपनी कीस लेने के लिए वापस जाता है तबी गाय जैनिफर पर हमला करकर उसे बेहुश कर देता है वो वापस आया और अपनी की उसने मैट को दे दी गाय कहता है कि उपर आओ मुझे हेल्प की ज़रुरत है वो आधा ही अंदर आया था तब के बॉइफरेंड के बारे में उसे पुछती है तो गाय ने कहा कि वो तो चला गया गया गल्फरेंड ज़ला सस्पिशेस होकर या से जा रही थी तो मैट उस पर भी हमला करकर उसे मार ढालता है अब इसके बाद अपनी गाड़ी में जेनिफर को एक सुमसान रस्ती पर वो ली लीगे उसने पीछे देखा तो गाय अब भी जिन्दा था वो बहुत जादा गुस्सा हो जाती है रिवर्स में जोर से गाड़ी लेकर गाय को उसने मार ढाला गाय को ही डिस्विर्ट में डालकर पेट्रोल छिड़क कर मार ढालती है तो इस तरह इस मूवी का एंड हो जाता है थैंक्स पूर वाचिंग गाईज कीप वाचिंग थैंक्यू